Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे जो कि रहेगा new appointment. तो जनवरी से लेके मार्च 2022 तक की जितनी भी new appointment रहेंगी आज हम उनको इस वीडियो में कवर करेंगे। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है आपका आने वाले एग्जाम्स के लिए, क्योंकि इस टॉपिक से आपको एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ हम जो क्वेश्चन कवर करेंगे वो बिल्कुल डिटेल में होंगे। अगर किसी ऑर्गेनाइजेशन की अपॉइंटमेंट हुई है तो उसके बारे में हम फुल डिटेल में कवर करेंगे, तो आप वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, स्टार्टिंग से एंड तक पूरी वीडियो को देखें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chief of Indian Space Research Organisation in January 2022। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया अपने आप में, क्योंकि इसरो जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है हमेशा हमेशा चर्चा में रहती है, उसके अभी हाल ही में नए चीफ चुने गए हैं। तो नए चीफ जो चुने गए हैं उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एस सोमनाथ। एस सोमनाथ को नया चीफ चुना गया है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को। इनसे पहले कौन थे? तो इनसे पहले के सिवान इसरो के चीफ थे, ये आपको पता होगा। अगर इसरो ऑर्गेनाइजेशन की बात करी जाए तो इसरो से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं तीन। एक तो उसका हेड पूछा जाता है, उसके अलावा तीन क्वेश्चन और होते हैं। एक पूछा जाता है आपसे हेडक्वार्टर, तो इसरो का हेडक्वार्टर लोकेटेड है बेंगलोर कर्नाटका में। इसके फाउंडर कौन थे? तो विक्रम साराभाई इसके फाउंडर थे। कब फाउंड किया गया था? तो 15 अगस्त 1969 को फाउंड किया गया था इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन को। ये चार क्वेश्चंस होते हैं जो कि आपको इसरो से अभी तक याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who has become the new general secretary of Shanghai Cooperation Organisation? तो एससीओ जो ऑर्गेनाइजेशन है शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसके नए जनरल सेक्रेटरी चुने गए हैं, उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जैंग मिंग। जैंग मिंग आपके नए सेक्रेटरी जनरल जनरल सेक्रेटरी रहेंगे आपके शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन के। अगर शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करी जाए तो इससे रिलेटेड आपको क्या क्या याद रखना है, इसको और किस नाम से जाना जाता है? तो शंघाई पैक्ट के नाम से भी शंघाई कॉर्पोरेशन ऑर्गेनाइजेशन को जाना जाता है। इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग चाइना में, जो कि कैपिटल है चाइना की। इसको फाउंड किया गया था 15 जून 2001 को। ऑफिशियल लैंग्वेजेस है इसकी चाइनीज और रशियन। इसको फाउंड किसके द्वारा किया गया था? तो Russia, China, Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan और किर्गिस्तान, ये टोटल छह कंट्री रहेंगी जिनके द्वारा फाउंड किया गया था एससीओ को। इसके करंट टाइम में मेंबर कौन-कौन है? तो इसके फाउंडर्स जो रहेंगे ये छह कंट्रीज इसकी मेंबर हैं। इसके साथ इंडिया और पाकिस्तान को भी इसमें शामिल किया गया था। तो आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि शंघाई कॉर्पोरेशन ऑफ ऑर्गेनाइजेशन का इंडिया मेंबर है या फिर नहीं, तो आपका आंसर हो जाएगा इंडिया मेंबर है एससीओ का। आपको ध्यान रखना है इसके जो जनरल सेक्रेटरी है इंपॉर्टेंट है।
Who is appointed first women जज of Pakistan Supreme Court in January 2022? तो जो पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट है उसमें पहली महिला जज चुनी गई है, तो उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आयशा मलिक। आयशा मलिक को पहला जज, पहला जज चुना गया है आपका पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट में। Who has been appointed as the chairman and CEO of railway board? तो ये भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए कि railway बोर्ड के नए चेयरमैन और सीईओ कौन चुने गए हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा वी के त्रिपाठी। वी के त्रिपाठी को अभी आपका चेयरमैन चुना गया है और सीईओ चुना गया है railway बोर्ड का। अगर railway मिनिस्टर की बात करी जाए कि अभी करंट टाइम में हमारे railway मिनिस्टर कौन है इंडिया के, तो आपका आंसर हो जाएगा अश्विनी वैष्णव। अश्विनी वैष्णव जो है ये आपके railway मिनिस्टर हैं इंडिया के, और कब से हैं तो 7 जुलाई 2021 से ये अपने पद को संभाल रहे हैं। Who is appointed as India's chief economic adviser in January 2022? तो इंडिया के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा वी अनंत नागेश्वरन। वी अनंत नागेश्वरन को इंडिया का चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर चुना गया है। आप देख सकते हैं जितने भी क्वेश्चन कवर किए जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, क्योंकि जनवरी में, फरवरी में और मार्च में 2022 में मोस्ट इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स की गई हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who among is appointed as the chief of Indian Coast Guard? तो इंडियन कोस्ट गार्ड के चीफ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा V S Pathania. V S Pathania को चीफ चुना गया है इंडियन कोस्ट गार्ड का। अगर यहाँ पे सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस की हम कुछ बात करें तो इनके फाउंडिंग ईयर्स आपको ध्यान रखने होते हैं। जैसे आसाम राइफल सबसे ओल्डेस्ट हमारी सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्स है, वो कब स्टैब्लिश हुई थी? तो 1835 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। अगर आपसे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की बात करी जाए, बीएसएफ का पूछा जाए, तो इसको 1965 में स्टैब्लिश किया गया था। सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्स, जिसको कि हम सीआईएसएफ के नाम से जानते हैं, इसको 1969 में स्टैब्लिश किया गया था। सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स की अगर आपसे पूछी जाए, इसको सीआरपीएफ बोला जाता है, ये 1939 में स्टैब्लिश हुई थी। इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस की अगर बात करी जाए, आईटीबीपी की, ये 1964 में जो चाइना से युद्ध हुआ था उसके बाद इसको स्टैब्लिश किया गया था। नेशनल सिक्योरिटी गार्ड्स एनएसजी की अगर बात करी जाए तो 1984 में इसको स्टैब्लिश किया गया। और सशस्त्र सीमा बल अगर एसएसबी आपसे पूछ लिया जाए तो 1963 में इसको स्टैब्लिश किया गया था। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं कि STATIC GK की टॉपिक वाइज हमारे द्वारा ई बुक लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि आपके आने वाले चार एग्जाम्स रहेंगे, SSC CGL, CHSL, railway group D और railway ntpc सीबीटी 2। उसमें जो टॉपिक से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं वही टॉपिक इस ई बुक में कवर किए गए हैं। इनसे आपको 100% एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो आप इस ई बुक को बाय कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप इसको बाय कर सकते हैं। अगर डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी है, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं।
इसके साथ साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये भी रहेगी कि जो हमारा नया चैनल है HVS Studies 2.0, उस पर सब टॉपिक्स जो होते हैं इनकी सेपरेट वीडियो आपको जल्द ही प्रोवाइड कराई जाएगी। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who among is appointed as the MD and CEO of UCO Bank? तो यूको बैंक के हाल ही में सीईओ और एमडी कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सोमा शंकर प्रसाद। सोमा शंकर प्रसाद को एमडी और सीईओ चुना गया है यूको बैंक का। Who is re-elected as the Prime Minister of Barbados? तो बारबाडोस जो कंट्री रहेगी इसके प्राइम मिनिस्टर कौन चुने गए हैं और इनको दोबारा चुना गया, पहले भी यही थे, इनको दोबारा री इलेक्ट किया गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा मिया अमोर मोटले। मिया अमोर मोटले को दोबारा चुना गया है प्राइम मिनिस्टर बारबाडोस कंट्री का। Which country has become the ninth member of the New Development Bank, जिसको कि एनडीबी के नाम से भी जाना जाता है। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के नाइन्थ मेंबर कौन चुने गए, कौन सी कंट्री रहेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा इजिप्ट। तो इजिप्ट जो कंट्री है इसको न्यू डेवलपमेंट बैंक का नाइन्थ मेंबर चुना गया है। इससे रिलेटेड न्यू डेवलपमेंट बैंक से आपसे पिछला जो एग्जाम हुआ था आपका सीजीएल का, उसमें एक, एक क्वेश्चन पूछा गया था। तो अगर न्यू डेवलपमेंट बैंक की बात करी जाए तो इसको एक बार देख लेते हैं। तो न्यू डेवलपमेंट बैंक को पहले आरबीआई, पहले ब्रिक्स डेवलपमेंट बैंक के नाम से जाना जाता था, जिसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है शंघाई चाइना में। इसको फाउंड किया गया था 15 जुलाई 2014 में। इसके करंट टाइम में प्रेसिडेंट हो जाएंगे मार्कोस प्राडो ट्रोजो। ये आपको ध्यान रखना है, इसके प्रेसिडेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। इसको फाउंड किया गया था ब्रिक्स कंट्रीज के द्वारा। ब्रिक्स कंट्रीज आपको पता है पांच कंट्रीज होती हैं जो कि मेंबर कंट्रीज में भी रहेंगी। तो पांच कंट्रीज जो मेंबर हैं वो तो रहेंगी, ब्राजील हो गई, रशिया हो गई, इंडिया हो गई, चाइना हो गई और साउथ अफ्रीका हो गई, ये ब्रिक्स कंट्रीज हो गई। इसके अलावा ये चार मेंबर कंट्रीज और रहेंगी आपकी न्यू डेवलपमेंट बैंक की, जिनसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो बांग्लादेश, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, उरुग्वे और इजिप्ट, ये भी आपकी मेंबर कंट्रीज है न्यू डेवलपमेंट बैंक की। और ये लाइन के हिसाब से हमने लगा रखा है। इसकी अगर आप अगर आपसे पूछा जाए कि छठा मेंबर कौन बना था ब्रिक्स का, तो आपका आंसर हो जाएगा बांग्लादेश, सातवां यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, आठवां उरुग्वे और नौवां हो जाएगा Egypt. Who has been appointed as the Army Vice Chief of Indian Army in January 2022? तो जनवरी 2022 में वाइस चीफ किसको चुना गया है इंडियन आर्मी का? तो आपका आंसर हो जाएगा मनोज पांडे। मनोज पांडे को वाइस चीफ चुना गया है इंडियन आर्मी का। और जो करंट टाइम में चीफ है इंडियन आर्मी के, उनसे रिलेटेड हमने क्वेश्चन कवर किया था, तो उसको हमने बताया था आपको पिछली वीडियो में, जो हमारी न्यू अपॉइंटमेंट की पिछली वीडियो थी उसमें हमने कवर किया था। तो अगर आपको ध्यान है हमारा आंसर कि अभी करंट टाइम में चीफ कौन है इंडियन आर्मी के, तो उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताएं। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who is appointed as chairman of Indian Council of Historical Research in January 2022? तो Indian Council of Historical Research के चेयरमैन कौन चुने गए हैं जनवरी 2022 में? तो हमारा आंसर हो जाएगा रघुवेंद्र तनवर। रघुवेंद्र तनवर को चुना गया है Indian Council of Historical Research का चेयरमैन जनवरी 2022 में। Who is the Director General of National Mission for Clean Ganga under the Ministry of Jal Shakti? तो जल शक्ति जो मिनिस्ट्री है उसके under National Mission for Clean Ganga चलाया जा रहा है, उसके डायरेक्टर जनरल कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा जी अशोक कुमार। जी अशोक कुमार को डायरेक्टर जनरल चुना गया है National Mission for Clean Ganga. और अगर मैस्कॉट की अगर आपसे बात करी जाए कि मैस्कॉट कौन है क्लीन गंगा का, तो चाचा चौधरी को मैस्कॉट चुना गया है क्लीन गंगा का। Who is appointed as the first woman head of Oil and Natural Gas Corporation? तो जहां पे फर्स्ट वुमेन आपका क्वेश्चन में आता है वो आपका क्वेश्चन अपने आप इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो पहली महिला हेड कौन चुनी गई है Oil and Natural Gas Corporation की? तो आपका आंसर हो जाएगा अलका मित्तल। अलका मित्तल को चुना गया है Oil and Natural Gas Corporation का head. Who has been appointed as the brand ambassador of online gaming company Game 24/7 into January 2022? तो जनवरी 2022 में गेम्स 24/7 जो एक ब्रांड रहेगा, ऑनलाइन गेमिंग कंपनी रहेगी, इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऋतिक रोशन। तो एक इंडियन एक्टर हैं ऋतिक रोशन, इनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है गेम्स 24/7 का। Who has been recently appointed as the chairman of Anti Terrorism Committee of the Security Council? तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की एक एंटी टेररिज्म कमेटी रहेगी, उसके चेयरमैन कौन चुने गए हैं? एक भारतीय होंगे। तो एग्जाम के लिए मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमारा आंसर हो जाएगा टी एस तिरुमूर्ति। टी एस तिरुमूर्ति को आपका चेयरमैन चुना गया है एंटी टेररिज्म कमेटी का सिक्योरिटी काउंसिल की। Daniel Ortega has been elected as the president of which country in January 2022? तो डैनियल ऑर्टेगा को अभी जनवरी 2022 में कौन सी कंट्री का प्रेसिडेंट चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा निकारागुआ। तो निकारागुआ जो कंट्री है उसके प्रेसिडेंट चुने गए हैं Daniel Ortega. Which state has appointed V K Bhavra as the new Director General of Police in January 2022? तो वी के भावरा को डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस चुना गया है, डीजीपी चुना गया है कौन सी स्टेट का? तो पंजाब स्टेट इसका आंसर हो जाएगा। और इंपॉर्टेंट क्यों रहेगा? क्योंकि पंजाब में जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सिक्योरिटी लैप्स हुई थी उसके कारण इनको अभी ट्रांसफर किया गया है, इनको चुना गया है, इनको बनाया गया है पंजाब का director general police. Who has been appointed as the new CEO of Vistara Airlines in January 2022? तो विस्तारा एयरलाइंस के नए सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विनोद खन्ना। विनोद खन्ना को विस्तारा एयरलाइंस का न्यू सीईओ चुना गया है।
Who is appointed as the secretary of Ministry of Steel in January 2022? तो secretary of ministry of steel किसको चुना गया है जनवरी 2022 में? तो हमारा आंसर हो जाएगा संजय कुमार सिंह। संजय कुमार सिंह को secretary of ministry of steel चुना गया है जनवरी 2022 में। Who has been appointed by the International Monetary Fund as its chief economist? तो चीफ इकोनॉमिस्ट तो आपको पता हो, आपको ध्यान रखना है, लेकिन इसके साथ साथ जो एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा वो रहेगा आपका डिप्टी डायरेक्टर। डिप्टी डायरेक्टर कौन है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के? तो आपका आंसर हो जाएगा गीता गोपीनाथ। गीता गोपीनाथ आपकी डिप्टी डायरेक्टर हैं, डिप्टी चेयरमैन रहेंगी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की, और ये नया पद रहेगा इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का, पहली ही रहेंगी ये, और ये इससे पहले चीफ इकोनॉमिस्ट थी, लेकिन अब इनका पद बढ़ा दिया गया है, इसलिए एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि ये एक इंडियन है। अब अगर आपसे चीफ इकोनॉमिस्ट पूछा जाए करंट टाइम में कौन चुना गया है, तो आपका आंसर हो जाएगा पेरेल ओलिवियर। तो पेरेल, पेरे ओलिवियर जो है इनको चुना गया है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का chief economist. Who has been appointed as the new chairman and MD of the national flight carrier Air India? तो नेशनल फ्लाइट कैरियर जो है एयर इंडिया, उसके नए चेयरमैन और एमडी कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विक्रम देव दत्त। विक्रम देव दत्त को चेयरमैन और एमडी चुना गया है एयर इंडिया का। Who has been again appointed as the chairman of Commission for Agriculture Cost and Prices? तो कमीशन जो है एग्रीकल्चर कॉस्ट प्राइजेस की, उसके चेयरमैन कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा विजय पॉल शर्मा। विजय पॉल शर्मा को commission for agriculture and cost and prices का चेयरमैन चुन लिया गया है, इनको दोबारा इलेक्ट किया गया है। Who has become the new secretary general of OPEC? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ओपेक जो ऑर्गेनाइजेशन है इसका आपको ध्यान रखना है। ओपेक ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करी जाए, इसके सेक्रेटरी जनरल कौन चुने गए हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा हाइतम अल घिस। हाइतम अल घिस को चुना गया है आपका सेक्रेटरी जनरल ओपेक ऑर्गेनाइजेशन का। ओपेक ऑर्गेनाइजेशन का आपको जरूर ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। ओपेक ऑर्गेनाइजेशन की अगर बात करी जाए तो इसकी फुल फॉर्म होती है organisation of petrol exporting countries. इसकी मेंबर कंट्रीज अगर आपसे पूछी जाए तो आपके, आपको ध्यान रखना है इसकी 13 मेंबर कंट्रीज रहेंगी। और अगर आपसे पूछा जाए हेडक्वार्टर, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है, तो इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है वियना ऑस्ट्रिया में। इसको फाउंड किया गया था सितंबर 1960 में, ये आपको जरूर ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा। इसकी तेरह, इसकी 13 मेंबर कंट्रीज हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। Who has been appointed as the additional secretary in the Ministry of Labour and Employment? तो लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट मिनिस्ट्री के एडिशनल सेक्रेटरी कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा शशांक गोयल। शशांक गोयल को एडिशनल सेक्रेटरी चुना गया है ministry of labour and employment. जो मिनिस्ट्रीज होती हैं, जितनी भी मिनिस्ट्रीज हैं करंट टाइम में इंडिया की यूनियन मिनिस्ट्रीज जो है, उनके करंट टाइम में हेड कौन है, इसकी सेपरेट वीडियो चैनल पे ऑलरेडी प्रोवाइड कराई जा चुकी है, आप उसको जरूर देख लें, उससे भी एग्जाम में क्वेश्चन मिलते हैं।
Who has been elected as the president of Parliament of European Union? तो यूरोपियन यूनियन की जो पार्लियामेंट है उसके प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा रॉबर्ट मेट्सोला। रॉबर्ट मेट्सोला को प्रेसिडेंट चुना गया है पार्लियामेंट ऑफ यूरोपियन यूनियन का। Who has been appointed as the new chairman of IFFCO? तो इफ्को जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके अभी करंट टाइम में नए चेयरमैन चुने गए हैं, तो उनका क्या नाम है? तो आपका आंसर हो जाएगा दिलीप सांगनी। दिलीप सांगनी को अभी हाल ही में चुना गया है इफ्को जो ऑर्गेनाइजेशन है उसका नया चेयरमैन। इफ्को की अगर बात करी जाए तो Indian farmers fertiliser cooperative organisation इसका नाम रहेगा। तो इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर कोऑपरेटिव आपको ध्यान रखना है, ये इसको जो है इफ्को के नाम से जाना जाता है। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। इसको फाउंड किया गया था 3 नवंबर 1967 में। ये सब आपको पता होना चाहिए, एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। दिलीप सांगनी जो है करंट टाइम में चेयरमैन है, ये आपको पता चल गया। यू एस अवस्थी आपको ध्यान रखना है, एमडी और सीईओ रहेंगे यू एस अवस्थी आपके इफ्को के। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who has been appointed as the new Vice President of Asian Infrastructure Investment Bank? तो AIIB, Asian Infrastructure Investment Bank, इसके वाइस प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा उर्जित पटेल। उर्जित पटेल को वाइस प्रेसिडेंट चुना गया है AIIB का, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगा? क्योंकि Urjit Patel former reserve bank के गवर्नर रह चुके हैं, ये आपको पता होना चाहिए। फॉर्मर रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं उर्जित पटेल। अगर AIIB की बात करी जाए, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक की अगर बात करी जाए, तो इसकी करंट टाइम में मेंबर कंट्रीज कितनी है? तो इसकी एक सौ पाँच, वन हंड्रेड फाइव मेंबर कंट्रीज हैं करंट टाइम में। हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है? तो बीजिंग चाइना में हेडक्वार्टर है AIIB का। अगर इसकी फॉर्मेशन की बात करी जाए तो 16 जनवरी 2016 को इसको फाउंड किया गया था, फॉर्म किया गया था। ये आपको जरूर ध्यान रखना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, Who has become the new CEO of electric power company Adani Power? तो अडानी पावर एक इलेक्ट्रिक पावर कंपनी रहेगी। अब इंडिया जो है वो इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ बढ़ रहा है, जो व्हीकल्स हैं उनके इलेक्ट्रिफिकेशन की तरफ इंडिया काम कर रहा है। 2025 तक का 40% या 50% के करीब कवर करने का, इलेक्ट्रिफिकेशन करने का लक्ष्य रखा गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो अगर electric power company Adani power की बात करी जाए तो इनके नए सीईओ चुने गए हैं, उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शेर सिंह बी खयालिया। शेर सिंह बी खयालिया को अभी हाल ही में electric power company Adani power का नया सीईओ चुना गया है। तो एक तो इलेक्ट्रिफिकेशन पे इंडिया बहुत तेजी से काम कर रहा है और एक रहेगा आपका सोलर पावर पे। ये दो चीज रहेंगी जो रिन्यूएबल एनर्जी होती है उस पर भी काफी अच्छा काम किया जा रहा है इंडिया के द्वारा। तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आपसे बन सकते हैं एग्जाम्स में।
Who was selected the chairman of the inquiry committee of the Prime Minister's security lapse case in Punjab? तो आप सबको पता ही है prime minister security lapse case हुआ था पंजाब में, उसके लिए एक इंक्वायरी कमेटी तैयार की गई थी, तो उसके चेयरमैन कौन चुने गए? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंदु मल्होत्रा। इंदु मल्होत्रा को चेयरमैन चुना गया था इंक्वायरी कमेटी जो बनाई गई थी prime minister security lapse case की पंजाब में। Who has become the new prime minister of Kazakhstan? तो कजाकिस्तान जो कंट्री है उसके नए प्राइम मिनिस्टर चुने गए हैं, उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अली खान, अली खान सिमोलोव। अली खान सिमोलोव जो है इनको प्राइम मिनिस्टर चुना गया है कजाकिस्तान कंट्री का। ये आपको ध्यान रखना है, जो हमारी नेबरिंग कंट्रीज हैं, जो हमारी एशिया में जो कंट्रीज आती हैं उनका आपको ध्यान रखना है क्योंकि इंडिया से रिलेटेड वो पूछी जाती हैं। Who is appointed as chief of defence intelligence agency? तो डीआईए जो है डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी, उसके चीफ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा जीएवी रेड्डी। जीएवी रेड्डी को डिफेंस इंटेलिजेंस एजेंसी का चीफ चुना गया है। Who is reappointed as the prime minister of Portugal? तो पोर्तुगल जो है, पोर्तुगीज जो कंट्री है उसके प्राइम मिनिस्टर कौन चुने गए हैं और ये रीअपॉइंटमेंट रहेगी, पहले भी यही थे, इनको दोबारा चुन लिया गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा एंटोनियो कोस्टो। एंटोनियो कोस्टा जो है इनको अभी हाल ही में रीअपॉइंट किया गया है प्राइम मिनिस्टर पोर्तुगल कंट्री का। Who has become the first brand ambassador of online insurance platform Renew Buy? तो रिन्यू बाय एक ऑनलाइन इंश्योरेंस प्लेटफॉर्म रहेगा, इसके अभी पहले ब्रांड एम्बेसडर चुने गए हैं, तो उनका क्या नाम है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजकुमार राव। तो इंडियन एक्टर हैं राजकुमार राव, इनको पहला ब्रांड एम्बेसडर चुन लिया गया है renew, renew buy online insurance company का। Who is the chairman of LIC whose term has been extended by the government till March 2023? तो आप सबको पता ही है एलआईसी के चेयरमैन कौन है, तो आपका आंसर हो जाएगा M R Kumar. M R Kumar chairman है एलआईसी के, इनका टाइम पीरियड को एक्सटेंड कर दिया गया है मार्च 2023 तक के लिए। Sergio Mattarella has been re-elected as the president of which country? तो सर्जियो मैटरेला को री इलेक्ट किया गया है, दोबारा चुना गया है प्रेसिडेंट कौन सी कंट्री का? तो हमारा आंसर हो जाएगा इटली। तो इटली जो कंट्री है उसका दोबारा प्रेसिडेंट चुना गया है सर्जियो मैटरेला को। Who resigned from the post of non-executive and independent director of Britannia Industries Limited? तो ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड के नॉन एग्जीक्यूटिव और इंडिपेंडेंट डायरेक्टर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उर्जित पटेल। तो इनको उर्जित पटेल को चुना गया था, अभी दो तीन महीने पहले की ये एक अपॉइंटमेंट रहेगी। तो इन्होंने अपने पद से रिजाइन कर दिया है, जो इनको पद मिला था ब्रिटानिया इंडस्ट्रीज लिमिटेड का इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का, उन्होंने रिजाइन कर दिया है क्योंकि अब इनको AIIB Asian infrastructure investment bank का वाइस प्रेसिडेंट चुन लिया गया है। ये फॉर्मर गवर्नर हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के।
Who has been re-elected as the chairman of International Olympic Committee IOC in February 2022? तो इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के चेयरमैन किसको री इलेक्ट किया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ईमा टेरो। ईमा टेरो को दोबारा चुन लिया गया है, री इलेक्ट कर लिया गया है चेयरमैन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी का। Who is appointed as the new CEO of National e Governance Division? तो नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन के नए सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा अभिषेक सिंह। अभिषेक सिंह को री इलेक्ट किया गया है दोबारा, इनको नया सीईओ चुना गया है नेशनल ई गवर्नेंस डिवीजन का। Who among is appointed as Controller General of Accounts? Most important question है, कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सोनाली सिंह। सोनाली सिंह को फरवरी में ही कंट्रोलर जनरल ऑफ अकाउंट्स चुना गया है इंडिया का। Who has been roped in as the brand ambassador of Krishi Network? तो कृषि नेटवर्क का ब्रांड एम्बेसडर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पंकज त्रिपाठी। एक इंडियन एक्टर है पंकज त्रिपाठी, इनको ब्रांड एम्बेसडर चुना गया है कृषि नेटवर्क का। Who has been elected as the president of the Institute of Chartered Accountants of India ICAI for the 2022-2023 term? तो ये क्वेश्चन भी अपने आप में एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किसको इलेक्ट किया गया है president Institute of Chartered Accountants of India का 2022-23 के लिए। तो हमारा आंसर हो जाएगा देबाशीष मिश्रा। देबाशीष मिश्रा को चुना गया है Institute of Chartered Accountants of India का president. Who among is appointed as the CEO and MD of Air India in February 2022? तो एयर इंडिया के चेयरमैन हमने पीछे ही डिस्कस करे थे अभी इसी वीडियो में, लेकिन अब आपसे पूछा जा रहा है कि सीईओ और एमडी किसको चुना गया है एयर इंडिया का। तो आपका आंसर हो जाएगा इल्कर आईसी। इल्कर आईसी को चुना गया है सीईओ और एमडी एयर इंडिया कंपनी का फरवरी 2022 में। Who has been assigned as the chairman of Central Board of Security Secondary Education? तो सीबीएसई जिसको बोला जाता है उसके नए चेयरमैन चुने गए हैं, वो कौन रहेंगे? तो हमारा आंसर हो जाएगा विनीत जोशी। विनीत जोशी को चेयरमैन चुना गया है Central Board of Secondary Education का। Rahul Bhatia has recently been appointed as the MD of which airlines? तो हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के। राहुल भाटिया को अभी हाल ही में एमडी चुना गया है कौन सी एयरलाइंस का? तो हमारा आंसर हो जाएगा इंडिगो। इंडिगो जो एयरलाइन है इसका अभी हाल ही में एमडी चुना गया है राहुल भाटिया को। Who among is elected as the president of Germany? तो जर्मनी जो कंट्री है उसके प्रेसिडेंट कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा Frank Walter Steinmeier. Frank Walter Steinmeier जो है इनको प्रेसिडेंट चुना गया है जर्मनी कंट्री का।
Who among has been selected as the brand ambassador of Bata India? तो बाटा इंडिया जो कंपनी है इसके ब्रांड एम्बेसडर कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा दिशा पटानी। एक इंडियन एक्ट्रेस हैं दिशा पटानी, इनको ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है बाटा इंडिया कंपनी का। Who has been appointed as the executive chairman of Tata Sons in February 2022? तो टाटा सन्स अपने आप में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया कि टाटा सन्स के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा एन चंद्रशेखरन। एन चंद्रशेखरन को एग्जीक्यूटिव चेयरमैन चुना गया है टाटा सन्स ऑर्गेनाइजेशन का, कंपनी का। Who has been appointed as Chief Justice of Madras High Court in February 2022? Most important question है, एग्जाम्स में एक बार जरूर देखने को मिलेगा कि चीफ जस्टिस किसको चुना गया है मद्रास हाई कोर्ट का। तो आपका आंसर हो जाएगा मुनीश्वर नाथ पांडे। मुनीश्वर नाथ पांडे को आपका चीफ जस्टिस चुना गया है मद्रास हाई कोर्ट का। Most important question. Who is appointed as the new director of National Council of Educational Research and Training? तो एनसीईआरटी का अभी हाल ही में न्यू डायरेक्टर किसको चुना गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा दिनेश प्रसाद सकलानी। दिनेश प्रसाद सकलानी को अभी हाल ही में न्यू डायरेक्टर चुना गया है National Council of Educational Research and Training का। Who is appointed as Agricultural Secretary of India in February 2022? तो एग्रीकल्चर सेक्रेटरी किसको चुना गया है इंडिया का? तो हमारा आंसर हो जाएगा मनोज आहूजा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मनोज आहूजा को एग्रीकल्चर सेक्रेटरी चुना गया है इंडिया का फरवरी 2022 में। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इसी तरीके का सेम कंटेंट आपको HVS Studies 2.0 हमारे नए चैनल पर प्रोवाइड कराया जाता है। जितने भी टॉपिक्स होते हैं हर एक टॉपिक की सेपरेट वीडियो आपको उस चैनल पे मिल जाएगी। बाकी डेली current affairs के लिए और बाकी टॉपिक्स के लिए, बाकी वीडियोस के लिए आप हमारे मेन चैनल HVS Studies को फॉलो कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी चार ई बुक्स हैं जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उनसे आपको 100% एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो आप उनको बाय कर सकते हैं, डायरेक्ट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। धन्यवाद दोस्तों।